हलो फ्रेंट्स वेलकम टू माई स्वोलिशन्स और इस उडियो हम सीखने जा रहे हैं मैक बाइंडिंग इन आरेचल 7 लास्ट उडियो हमने डेसीप सर्वर कॉंफिगर करना सीखाता हूं इस उडियो हम डेसीप सर्वर के थू किसी क्लाइंट मसीन को स्टाटिक आईपी एड् नहींगे तो सबसे पहले बात करते हैं डेसीप लीज डेटाबेस होता क्या है डेसीप सर्वर डेसीप लीज डेटाबेस में उन सभी क्लाइंट की इंपॉलमशन रखता है जिसको उसना आईपी एड्रस प्रोइड किया है और अभी तक उसने किपने क्लाइंट मसीन को आई प्रवाइड किया है और उनका लीज कब एकस्पायर हो रहा है यह सारी डीटेल लीज डेटाबेस में डीज़सेपी सर्वर स्टोर करता है अब बात करते हैं कि लीज डेटाबेस स्टोर कहां पर होता है तो इसके लिए सबसब लिए टार्मिनल ओपन कीजिए और उसके बाद आपको मूँ करना है cd.vart.lib.dacp इसके अंदर dacp सर्वर का लीज डेटाबेस स्टोर होता है इसके अंदर आपको एक फाइल दिखाई देगी dacpd.leach इस फाइल के अंदर dacp सर्वर का लीज डेटाबेस स्टोर होता है इसको चेक करने के लापकेट कमबान यूज कर सकते हैं ओने में देकिन इसमें कुछ डिटेल को बता रहा है कि किस मरसीन को उसने कुछ आइप प्रवड किया है कि सपीदम Nee इस machine को दिया है, जिसका make address यह है, और यह वाला IP address इस ने इस machine को दिया है, तो यह जो database आपको दिख रहा है, यह old database है, अब diet यहां से भी यह command exit कर सकते हैं, kate slash war slash lib dcpd और dcpd.leach, अब बात करते हैं कि dcp lease database को update कैसा किया जाता है, तो इस database को update करने के लिए आपको dcp service की service restart करते हैं, जैसे आप dcpd की service restart करते हैं, तो यह lease database automatically update हो जाता है, तो सबस्राइब हम चेक करते हैं, कि हमारे dcp service start है या नहीं, तो इसका status चेक करने के लिए हम command exit करेंगे, systemctl status dcpd.service, तो अभी यह service inactive है, और client machine पर जाईए, application पर क्लिक कीजिए, इसके बाद आपको जाना है, system tools, system tools के अंदर आपको जाना है, setting, इसमें आपको एक option दिखाए देगा, network, इस पर आपको क्लिक करना है, तो यहां पर यह wired configuration बता रहा है, इसको अभी तक कोई भी IPRS मिला नहीं, आप यहां पर जो edit बटन हा रहा है, इस पर क्लिक कीजिए, आपको पर क्लिक कीजिए, तो इसको IPRS मिल रहा है, तो इससे अभी तक IPRS मिला नहीं, तो इसको disable कीजिए, तो नहीं मिला देखिए, क्यों नहीं मिला, क्योंकि अभी तक हमारा DHCP server active नहीं है, यहां पर बता रहा है, देखिए, active mode inactive बता रहा है, तो सबसे पहला हमें DHCPD की जो service है, उससे start करना पड़ेगा, तो उसको start कर देते हैं, उसके लिए command exit करना है systemctl start dhcpd.service, इसका फिर से इसका start check कर लिजे, तो देखिए, अब active है, अब इसको आप disable देखिए, यहां पर इसको IP address assign हो गया है, 172.18.209.52, अगर नहीं मिला है, ताब से enable और disable करके देखिए, तो यहां पर आपको, जो IP address display सब्सक्राइब कर देखिए, वो यहां पर आपको display कर देखिए, अभी इससे जैसा है, यहां सरफ जाईए, और यहां पर वो दोरा process जो आपने last item लेका तो वही यह चीज़े बता रहा है, यहां पर, अब हमें list database check करना है, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, सब सब पहले, DCPD जो service है, उससे restart कर देते हैं, DCPD. sorry, restart, DCPD. service, उसके बाद, lead database check करेंगे, आपको कमान लिखना है, वार, लिप, DCPD, DCPD. service, sorry, leads, तो यहां पर बता रहा है, जैसे, यहां पर देखिए, यह IPR, इस मचिन को assign हुआ है, जिसका नाम है, CL1, देखिए, पिछले बार यह नेम नहीं आ रहा था, जब हमने, लास्ट राम जब लेखा था, लीज़ डिटाबेस, तब उसमें नेम नहीं आ रहा है, सिप हार्ड़ एड्रस आ रहा था, और यह साथ डीटेल आ रही थी, तो अब यह बता भी रहा है, कि Client Hostname CL-1 है, पहले क्यों नहीं आ रहा था, जब पहले IPR उस Client को मिला था, तो हो सकता है, उस Client को hostname assign नहीं हुआ हो, यह जो default hostname यूज हो रहा था, अब ही यूज कर रहे हूं, तो अभी इसका hostname है, आप चेक कर लिजे यहां से, टर्मिल ओपन कीजिए, और इसका hostname चेक कर लिजे, hostname city, तो इसका hostname है, cl-1.mysolutions.com, यही आपको यहां पर देखे है, hostname बता रहा, cl-1, और इसको make address ही है, और इसको IP address हुआ 52, तो इस तरह आप lease database चेक कर सकते हैं, और उस update कर सकते हैं, उसके बाद बात करते हैं, कि DAC पर सब्सक्राइब किसी client machine को static IP address प्रवाइड कैसे करते हैं, तो इसके लिए आपको, जो DAC पर सब्सक्राइब की main configuration file है, उसको आपको edit करना पड़ेगा, तो सबसे फिले उस file में जाईए, vim, flash, etc, dacp, dacp.conf, और उसमें यहाँ पर आपको एक, कुछ value आप देखेगी, देखे, जब भी आपको किसी client machine को static host, static IP address प्रवाइड करना है, तब आपको यह entry करनी होती है, तो इसको यहाँ से copy कर लिजे, और इसको सबसे नीचे यहाँ पर paste कर दीजे, और उसके बाद इसका host name में change कर देता हूँ, तो हमार पीछे का host name है CL-1, और यहाँ पर उसका make address आपको लिखना है, तो इसके लिए आप यहाँ पर जाएगे, इसके client machine पर और इसका make address copy कर लिजे, तो इसके लिए edit button पर click कीजिए, और details में आपको hardware address यहाँ पर display हो रहा है, इसको आप copy कर लिजे, और cancel और यहाँ पर यहाँ पर उसको paste कर दीजे, तो यह उसका make address copy हो गया, उसके बाद यहाँ पर एक entry और आपको करनी है, option host-name, जो आपका hostname है, client का जो भी hostname है, वो आप hostname यहाँ पर provide कीजिए, जैसे हमारे pixel का hostname है, cl-1.mysolutions.com, उसके बाद जो IP address आप उस client को assign करना चाहते हैं, वो IP address आपको यहाँ पर type करना है, जैसे मैं उसको assign करना चाहता हूँ, 172.18.209. अब जैसे हमारे पास जो range है, वो 50 से लेके 60M, तो मैं उसको 58 वाला IP address assign करना चाहता हूँ, उसके बाद इसको save कर लीजिए, इस फाइल को, और उसके बाद, DACPD की जो service है, उसे restart कर दीजिए आप, उसके बाद client machine बजाईए, और इसको एक बार disable कीजिए, लेन कार्ड को, और enable कीजिए, तो देखिए, इस बार इससे IP address मिला है 58, इसले बार इससे मिला था 52, अब जयाँ सर पर जाईए, और list database चेक कीजिए, यहाँ पर देखिए, आपको एक चीज नोटिस होगी, जो IP address को assign हुआ है, उसकी यहाँ पर entry नहीं होगी है, देखिए, आपने सर्विस को restart कर दिया, फिर भी यहाँ पर entry नहीं हो, यहाँ पर अभी भी old entry ही बता रहा है, उसका रिजन यह है कि जो हमने जो इसको जो IP address प्रवाइड किया है, वो static IP address है, तो static IP address के entry इस list database में नहीं होती है, यहाँ को ध्यान रखना है, इसमें जो क्लाइड में का IP address आप यहाँ से प्रवाइड करेंगे, क्लाइड मशीन को क्यावल उन्नीकी information इसमें इस्टोर होती है, तो इस तरह आप DC पर सरवर के थूख किसी क्लाइड मशीन को static IP address प्रवाइड कर सकते हैं, और अपना list database आप अपडेट कर सकते हैं, तो इस उड़े हम और DC पर सरवर के थूख किसी क्लाइड मशीन को static IP address कैसे प्रवाइड करते हैं, यह इस उड़े हमने सिखा हैं, तो उमीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आए होगा, अगर आपको मेरी उड़े हम पसंद आ रहे हैं, तो लाइक बटन ज़रू प्लिक करें, और लेटेस पूर वाँच predictive ढखे टोची क स्वाज़ ऑ्लिक को करते हैं, और सॉप प्लिक करता हैं, पास्वह टूराएड में मेरी किसीकश आपको झापको पसंद सच्य आपको कि तो तो ऋंद स inom पhlाएड करते हैं, तो बेजेना